बेलेरो ने मोटर साइकल को मारी ठोकर इलाज के दौरान वीवा के संजे गंजे स्पाल में महीला की हुई मौत महीला हर्मान नगर निवस्ति सतना की रहने वाली है एक्सिडेंट नगौत से सतना आते वक हुआ पती की हालत फिलाल गैतर बताई जा रही है बेलेरो ने मोटर साइकल को मारी ठोकर इलाज के दौरान रीवा के संजे गंदी अस्पताल में महीला की हुई मौत हम आपको बता दें मनोरमा विश्कर्मा पती कृष्ण कुमार विश्कर्मा उम्र 35 साल हनुमान नगर नई बस्ति सतना की रहने वाली थी अपने पती कृष्ण कुमार के साथ मोटर साइकल से नागाउद गई थी अपनी नज़ती की रिस्तेदारी में अक्सर ही पती पत्नी दोनों नागाउद का सफर करते थे अपनी ही मोटर साइकल से लेकिन बीते दो दिन पहले हाथसा होना था शायक इसी वज़ा से वहां से लोटते समय 6 अक्टूबर को उनकी मोटर साइकल को पीछे से आ रही तेज रप्तार बेलरों ने जोरदार ठोकर मार दी जिसकी वज़े से मनोरमा विश्कर्मा को गंभीर चोटाई उन्हें ततकाली इलाज के लिए 17 के जिला चिकित साले ले जाया गया जहां पर उनकी हालत को देखते हुए डाक्टरों ने प्रात्मिक उपचार के बाद उनको रीवा के संजय गांधी अस्पताल ले जा दी डाक्टरों ने उनको यहां पर भरती करके उनका उपचार प्रारम कर दिया मनोरमा के शरीर में काफी चोटे आई थी शरीर के विविन हुष से सहीत सर में काफी चोटी थे डाक्टरों ने उनकी हालत को देखते हुए अगले 72 घंटे काफी क्रिटकल बताये थे लेकिन 48 घंटे बीते बीते मनोरमा की मौत हो जादा तर मामलों में डाक्टर अथक प्रियास के बाद भी मरीज को नहीं बता पाते हैं जिस तरीके से मनोरमा के मामले में भी हम ऐसा ही कह सकते हैं हलाकि डाक्टरों ने उनके परियनों को साब तोर से बता दिया था अगले 72 घंटे काफी क्रिटकल है हमें 72 घंटे इंतजार करना है उसके बाद ही हम टैंकर पाएंगे इनकी हालत में किस तरीके से सुधार होगा डाक्टर अभी कुछ बोलने से बत रहे से उन्होंने 72 घंटे का वग दिया था लेकिन 48 घंटे बीटते बीटते मनोरमा की मौत हो गई अस्पताल की पुलिस चौकी में 845 बटे 22 के तहट प्रेकनर पंजीबत करते हुए पंचनामे की कारवाई कराने के बाद साव का पोस्ट मार्टम कराकर साव को परिजनों के हवाले कर दिया गया है हमने मनोरमा विश्कर्मा के भाई से बात करने की कोशिश की जानने समझने की कोशिश की एक्सिडेंट कैसे हुआ कहा इलाज कराया डाक्टरों ने क्या कुछ कहा था, सुनिए उन्होंने हमें क्या कुछ बताया झाल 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 झाल